लोकसभा चुनाव के दौरान जमुई में राजनीतिक गलियारे से बड़ी खबर सामने आ रही है, जहां पूर्व विधायक अजय प्रताप आरजेडी का दामन थामेंगे। आज जमुई के स्टेडियम में तेजस्वी यादव की चुनावी सभा में अजय प्रताप राजद में शामिल होंगे। इस बात की जानकारी अजय प्रताप ने खुद फोन पर बातचीत करते हुए दी है। पूर्व विधायक अजय प्रताप बिहार में एनडीए सरकार में मंत्री और चकाई विधायक सुमित कुमार सिंह के बड़े भाई हैं। इसके अलावा अजय प्रताप नीतीश कुमार और लालू प्रसाद यादव के सरकार में मंत्री रहे प्रदेश के कद्दावर नेता नरेंद्र सिंह के बड़े भाई, बड़े बेटे हैं।
देखिए, बिहार की राजनीति से एक बड़ी खबर निकलकर सामने आ रही है, जिस प्रकार जदयू के एक मंत्री महेश्वर हजारी के बेटे कांग्रेस में शामिल हो जाते हैं और अब फिर जदयू का एक और विकेट गिरने की खबर सामने आ रही है। आपको बताते चले, जदयू के एक मंत्री हैं, माफ कीजिएगा, जदयू के कोटे से भले ही हैं, लेकिन वो निर्दलीय विधायक हैं और निर्दलीय मंत्री बनाए गए हैं सुमित कुमार सिंह। सुमित कुमार सिंह नीतीश कुमार के काफ़ी करीबी माने जाते हैं और देखिए, बिहार सरकार में वो पहले भी मंत्री थे और अभी भी वो मंत्री हैं। अब खबर यह निकलकर सामने आ रही है कि बिहार सरकार के मंत्री सुमित सिंह के बड़े भाई अजय प्रताप सिंह आरजेडी में शामिल होंगे। जी हाँ, अजय प्रताप सिंह ने पटना में तेजस्वी प्रसाद यादव से मुलाकात की है। जमुई में शनिवार को तेजस्वी यादव की एक सभा होनी है, जहां वह राजद के प्रत्याशी अर्चना रविदास के समर्थन में चुनावी सभा को संबोधित करेंगे। चुनावी सभा श्री कृष्ण सिंह स्टेडियम में होनी है। अजय प्रताप सिंह अपने समर्थकों के साथ राजद में शामिल होंगे, ऐसी खबरें बिहार की राजनीति से निकलकर सामने आ रही है। ऐसे में आप देख सकते हैं कि जहां लगातार कांग्रेस के तमाम जो लोग हैं, तमाम जो कार्यकर्ता हैं, एक एक पार्टी छोड़ रहे हैं। अब जो है एनडीए गठबंधन में भी लोगों के टूटने का, एनडीए गठबंधन में भी लोगों के इधर से उधर जाने का सिलसिला जो है शुरू हो गया है। आपने देखा मुकेश सहनी तेजस्वी प्रसाद यादव के साथ गठबंधन कर लेते हैं, तीन सीटें उन्हें मिलती है। हालांकि सुमित सिंह के जो भाई हैं उन उनकी जमुई सीट से जो है अर्चना रविदास वहां से मैदान में है और हालांकि उनको वहां से टिकट मिलने नहीं जा रहा है, लेकिन अंदर खाने में क्या डील हुई है, विधानसभा को लेकर डील हुई है या फिर कुछ और डील हुई है, वह तो समय के साथ ही पता चलेगा। लेकिन अगर जदयू के एक मंत्री के भाई राजद में आ जाते हैं तो ये बिहार की राजनीति की हलचल को।